दोस्तो घरिल उप्चार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हादिक स्वावत है आज हम बात करेंगे गंजेपन के रोग के बारे में यह एक ऐसा रोग है जिसकी वजह से इंसान की परस्नेलिटी पर बहुत असर पड़ता है कम उम्र होने के बावजूद भी इंसान उम्र दराज लगने लगता है रोगी अपने आपको बहुत डिप्रेस महसूस करता है आईए देखते हैं इस बीमारी से बचने के आसान और घरेलू उपाय क्या है उपाय नमबर एक चिर्चिटे और पवाड के पत्ते समभाग लेकर खुब बारिक पीस कर चालिस दिनों तक सिर पर लेप करने से गंजापन हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाता है उपाय नमबर दो आम के अचार का तेल कम से कम एक साल पुराना लें और सिर पर हलके हाथ से रोजाना चालिस दिन तक मालिस करने से गंजापन रोग दूर हो जाता है उपाय नमबर तीन कनेर की जड़ की चाल और दूधी दस दस ग्राम लेकर दूध में पीस लें और सिर पर इस दवा की मालिस चालिस दिन तक करें उपाय नमबर चार अमर बेल बूटी धाई सो ग्राम को तीन किलो पानी में परती दिन पानी में उबा लें और जब पानी आधा रह जाए तब उतार लें सुभे इस पानी से सिर धुएं लगतार छे महीन तक इसका परियोग करें बाल जढ़ने बंद होकर गंजापन हमेशा हमेशा के लिए दूर होगा हमें उमीद है कि इन उपाईयों से आपका फायदा जरूर होगा उपाय हमारे और फायदा आप सब के इसी खैल के साथ आप दीजे इजाज़त जल्दी फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ तब तक आप हंचते रहें मुस्कुराते रहे और अपना ख्याल रखें हमारा यह प्रोग्राम यदि आपको अच्छा लगा हो तो सबस्क्राइब करें लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उन सब को भी इसका फायदा मिल सकें